वेलकम फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल Indian Kanoon in Hindi में। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि पति को मिल गया आसानी से divorce. आइए जानते हैं क्या है ये पूरा मामला। इस मामले में पति ने पत्नी के अलग होने के बाद एक Legal Notice भेजा कि तुम वापस आ जाओ और अपनी मैरिड लाइफ को स्टार्ट करो। ये Legal Notice पति ने 2017 में भेजा, लेकिन पत्नी फिर भी वापस नहीं आई। इसके बाद पति ने section 9 restitution of conjugal rights का केस कोर्ट में फाइल किया। इस केस के दायर होने के बाद भी पत्नी कोर्ट में अपीयर नहीं हुई। एक्स पार्टी डिक्री पति के फेवर में हो गई। इसके बाद भी पत्नी कोर्ट में नहीं आई। फिर पति ने अपनी तरफ से divorce का केस फाइल किया परित्याग ग्राउंड के आधार पर कि पत्नी दो साल से अलग रह रही है और बुलाने पर भी नहीं आ रही। ऐसे में कोर्ट के द्वारा पति की divorce पिटीशन को खारिज कर दिया गया। अब पति ने इस ऑर्डर को चैलेंज किया कर्नाटका हाई कोर्ट में। कर्नाटका हाई कोर्ट के द्वारा मामले की तथ्यों और परिस्थितियों को देखा गया तो कहा कि 2013 से पत्नी अलग रह रही है और बुलाने पर भी नहीं आ रही, Legal Notice भेजने पर भी नहीं आ रही, एक्स पार्टी डिक्री हो गई तब भी नहीं आई। और कर्नाटका हाई कोर्ट ने फैमिली कोर्ट के आदेश को पलट दिया और पति के फेवर में divorce की डिक्री ग्रांट कर दी। इस जजमेंट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहां पर जाकर आप इसे डाउनलोड करके पढ़ भी सकते हैं। तो आई होप दोस्तों इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। तो ऐसे ही कानून से संबंधित जानकारियां पाने के लिए आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो में लास्ट तक जुड़े रहने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद।